Hey guys welcome back और आज हम आ गए हैं लास्ट लेवल पे, यानी कि act three scene three complete होते ही हमारा इलेवेंथ क्लास का tempest का पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा। पिछले सीन में हमने देखा था कि कैसे कैलिबन स्टीफेनो के मन में राजा बनने की एक इच्छा जगाता था और उनके साथ आगे क्या होता है ये भी हमने देखा था। लेकिन इस सीन में we are going to talk about Alonso, Sebastian, Antonio, Gonzalo, ये सारे रॉयल पीपल। होता क्या है कि एलोन्जो अपनी सारी कोशिशें आजमा रहा था कि अपने बेटे फर्डिनेंड को खोजे और इधर उधर घूम रहा था, तभी उसे कुछ म्यूजिक सुनाई देता है। उसके बाद उन्हें दिखते हैं कुछ स्ट्रेंज शेप्स, ठीक है, जो कि ऑफ कोर्स स्पिरिट्स होते हैं प्रोस्पेरो के, एंड वो जो है बैंक्वेट लाते हैं, यानी कि डिनर टेबल पे सजा हुआ लाते हैं। जब ये लोग जाते हैं बहुत ज़्यादा भूखे होते हैं, उसको छूने की कोशिश करते हैं, खाना स्टार्ट करने ही वाले होते हैं ना, तभी वो गायब हो जाता है। और ये लोग बहुत पागल से होने लगते हैं कि ये क्या हो गया, मतलब खाना इतने इतने समय से भूखे हैं, उसके बाद एकदम से इनको लालच दे के कोई खाना इनके सामने से हटा दे। तब एरियल इन लोगों को याद दिलाता है कि कैसे ये तीन लोग जो है थ्री मैन ऑफ सिन है, यानी कि तीन पापी लोग हैं, और इन्हें याद दिलाता है कि ये सज़ा है, ठीक है, डेस्टिनी तुम्हारी यही है और जो तुम्हारा कर्म है उसका फल तुम्हारे तक कैसे वापस आ गया है, ठीक है। तो चलो देखते हैं। Enter Alonso, Sebastian, Antonio, Gonzalo, Adrian, Francisco and others. Gonzalo कहता है by our Larkin I can go no further sir. जैसे हम कहते हैं ना कि यार कसम से अब मेरे से चला नहीं जा रहा है, वैसे ही बाय आर लार्किन मतलब कसम खा के कह रहे हैं, ठीक है, किसकी, वर्जिन मैरी की, ठीक है, वो यानी कि आगे जा नहीं सकता, ठीक है, वो बूढ़ा होता है, आपको पता है, अलोन्जो भी बूढ़ा हो रहा होता है। माई ओल्ड बोन्स एक, मेरी बूढ़ी हड्डियां जो है उनमें दर्द हो रहा है। Here is a maze trod indeed through four forth rights and meanders, by your patience I needs must rest me. मतलब कहता है ये जो जगह है वो एक तरह से ट्रोड यानी कि रास्ता, ऐसा रास्ता है जहाँ पे हम जैसे मेज वो रास्ता जैसे माना गया है जो भूल भुलैया टाइप का हो, जहाँ लोग रास्ता भूल जाएं अपना, तो वो वही कह रहा है ये रास्ता तो मेज की तरह है, ठीक है। वो कहता है ये रास्ते कैसे स्ट्रेट पाथ है, फोर्थ राइट्स एंड मियांडर्स यानी कि सर्कुलर पाथ्स हो गए या फिर वॉन्डरिंग पाथ्स होते हैं, उस टाइप के रास्ते, और मुझे समझ नहीं आ रहा है हम लोग कहीं भी पहुंच नहीं पा रहे हैं, कोई अंत नहीं, हम चलते जा रहे हैं and we are not getting the right place जो कि हम ढूंढना चाह रहे हैं, ठीक है। बाय योर पेशेंस सर, मुझे अभी रेस्ट चाहिए ही, ठीक है, आई नीड टू रेस्ट। तभी अलोंजो कहता है old lord I can not blame thee, मैं तुम्हें जो है ब्लेम नहीं कर सकता। Who am myself attached with weariness, ठीक है, क्योंकि मैं खुद ही जो है अटैच्ड अटैच हो गया हूँ, या फिर यहाँ पे लिखा है सीज, सीज होता है जब्त करना, किसी के कब्जे में आ जाना, ठीक है। और वियरीनेस तो आप जानते ही हैं, थकावट, तो उसको खुद थकावट ने पकड़ रखा है। अलोंजो भी तो खुद बूढ़ा है as I said.
And he is also seized by या फिर attached to the dulling of my spirits. Dulling of my spirits यानी कि डलिंग ऑफ हिज स्पिरिट्स, मतलब उसकी स्पिरिट्स, उसकी जो मन में इच्छा थी अपने बेटे को ढूँढने की, अब वो डल होती जा रही है। सिट डाउन एंड रेस्ट, तो वो कहता है गोंजालो से कि चलो बैठ जाओ, हम लोग आराम करते हैं। Even here I will put off my hope and keep it no longer for my flatterer, यानी कि वो कहता है अब मैं बिल्कुल भी अपने होप को मैं डाउन कर देता हूँ, जो मेरी है होप, जरा सी तुम लोगों ने इच्छा ज-, मतलब हमारे अंदर होप जगा दी थी कि शायद मेरा बेटा जिंदा हो, उसकी वजह से हम लोग यहाँ इतनी दूर तक घूम रहे हैं तब से। अब मैं, मुझे कोई होप नहीं रह गई, बहुत चल लिया मैं, और अब मैं फ्लैटरर की बात नहीं सुनने वाला। जनरली हम लोग फ्लैटरर उन लोगों को कहते हैं जो मक्खन लगाते हैं हमें, है ना। यहाँ पे फ्लैटरर यानी कि वो होप जो उसे कह रहा है अरे थोड़ा चल लो, हो सकता है तुम्हारा बेटा मिल जाए, तो वो कहता है अब मैं उस फ्लैटरर वॉइस की बात नहीं सुनने वाला, क्योंकि ये सच है मेरा बेटा अब मर चुका है। आगे वो ये चीज़ कहता भी है, he is drowned whom thus we stray to find. Stray यानी कि वॉन्डर, यानी कि ऐसे ही घूमना टहलना बिना किसी, अ, जैसे कि घूमते रहना जहाँ हमें कुछ समझ नहीं आ रहा है, तो वॉन्डर कर रहे हैं वो लोग, ठीक है। किसके लिए? उसके लिए जो कि डूब चुका है, तो वो तो डूब चुका है जिसके लिए हम यहाँ वॉन्डर कर रहे हैं। And the sea mocks our frustrate search on land, और सी हमारा मजाक उड़ा रहा है, हमारे ऊपर मॉक कर रहा है कि हम लोग फ्रस्ट्रेशन में लैंड पे उसे ढूंढ रहे हैं जो कि तो सी के अंदर जा चुका है मेरा बेटा, right. Well let him go, well अब उसे जाने दो, वो चला गया है इस दुनिया से, ठीक है। सी ये जो है थोड़ा सा कह सकते हैं सैड या फिर एक स्ट्रॉन्ग, uh, सीन है और इम्पोर्टेंट भी है। सो या, uh, लास्ट तक देखें इसे। एंटोनियो फिर कहता है, मतलब सेबेस्टियन से कहता है धीरे से, अब आप समझ सकते हो यहाँ इंपॉर्टेंट चीज़ है, I am right glad that he is so out of hope. मतलब एंटोनियो कहता है कि सही है कि ये बिल्कुल आउट ऑफ होप हो गया, कमजोर इंसान बन चुका है Alonso. Do not for one repulse forgo the purpose that you resolve to effect, यानी कि सिर्फ एक डिफीट की वजह से, वन रिपल्स की वजह से, जो हमने पिछली बार कोशिश करी अलोंजो को मारने की और वो तुम उसमें नाकामयाब रहे, उसकी वजह से अपने आप को भूलने मत देना क्या इंटेंशन है तुम्हारी, पर्पस यानी कि इंटेंशन है जो कि हमने सोच रखी थी इफेक्ट में लाने के लिए, यानी कि हमारा जो प्लान है वो अभी भी हम पूरा करेंगे, एक बार हार गए तो कोई दिक्कत नहीं है, मतलब उसको थोड़ा मोटिवेट कर रहा है, राइट। तो सेबेस्टियन कहता है धीरे से एंटोनियो से कि the next advantage will we take thoroughly, ठीक है, थ्रो-, थ्रोली यानी कि थोरोली, मतलब कि बिल्कुल नेक्स्ट एडवांटेज जब भी हमें मिलता है, यानी कि नेक्स्ट चांस जब भी हमें मिलता है अटैक करने का, बिल्कुल मैं उसका फायदा उठाऊँगा और मौका हाथ से नहीं जाने देने वाला मैं। फिर एंटोनियो कहता है उससे लेट इट बी टुनाइट, यानी कि वो जो मौका है, चांस है, वो आज ही उसे आने दो, ठीक है। Let it be tonight for now they are oppressed with travel, क्योंकि वो इतना ट्रैवल कर चुके हैं, बहुत ज़्यादा थक चुके हैं। They will not nor can not use such vigilance as they, as when they are fresh.
यानी कि अब वो इतना थक चुके हैं, अब वो कोशिश भी करें तो भी वो मतलब अब इतना थक ही चुके हैं कि वो वॉचफुलनेस नहीं रख पाएंगे, यानी कि बहुत ज़्यादा जा-, जागरूक नहीं रहेंगे रात में, और हम उन्हें आराम से मार सकते हैं। जैसे कि जब वो फ्रेश थे, यानी कि यहाँ पे जब वो आए थे, या फिर जैसे कि जब वो थके हुए नहीं थे, तब वो देखा ए-, आर-, एकदम से उठ गए थे, तो उन लोगों को एक्चुअली पता नहीं है एरियल ने उन्हें जगाया था उस बार। इसलिए एंटोनियो कह रहा है कि पहले तो वो थके नहीं थे तो वो जग भी गए, लेकिन अब वो एकदम बेसुध होकर एकदम सोएंगे, तो हमारा काम आसान हो जाएगा। सेबेस्टियन कहता है आई से टू नाइट नो मोर, यानी कि मैं कह रहा हूँ ठीक है आज रात का फाइनल हो गया, अब और बातें मत करो। तब एलो-, एलोंजो कहता है what harmony is this my good friends hark, यानी कि ये कौन सी साउंड आ रही है, कौन सी, अ, हार्मनी सुनाई दे रही है माय गुड फ्रेंड्स। हार्क यानी कि लिसन, लिसन, कौन सी आवाज़ आ रही है। तभी गोंजालो कहता है मार्वलस स्वीट म्यूजिक, ठीक है, म्यूजिक सुनाई देता है इन लोगों को। एंटर प्रोस्पेरो अबव इनविजिबल, ठीक है, एंड प्रोस्पेरो आता है, इनविजिबल होता है, और काफ़ी सारे स्ट्रेंज शेप्स आ रहे होते हैं। अब यहाँ शेप्स यानी कि, अ, स्पिरिट्स हैं, ठीक है, अलग-अलग शेप में, अजीब अजीब, ठीक है, आप समझ सकते हो। Bringing in a banquet, banquet आपको मैंने बताया था, खा-, अ, पूरे डाइनिंग टेबल ला रहे हैं सजी हुई। They dance about, about it with gentle actions of salutation and inviting the king and others to eat, यानी कि वो आते हैं और डांस करते हुए स-, कुछ सैल्यूटेशन या फिर ऑनर दिखाते हुए किंग को कहते हैं, इशारा करते हैं और, और सभी लोगों को कि आइए खाना खाइए, और उसके बाद वो चले जाते हैं। एलोंजो कहता है give us kind keepers heavens what were these, तो वो कहता है कि भगवान ने हमें काइंड कीपर्स दे दिए, अच्छे एंजल्स दे दिए जो हमारी मदद करने आए हैं, हम भूखे हैं, राइट। और वो पूछता है ये थे कौन, समझ नहीं आ रहा, अजीब से लोग थे। तभी सेबेस्टियन कहता है ए लिविंग ड्रॉलरी, ड्रॉलरी यानी कि पपेट जो होते हैं जिनको कोई चला रहा होता है। Now I will believe that there are unicorns, that in Arabia there is one tree the phoenix throne. तो सेबेस्टियन क्या कहता है कि अब मैं बिलीव करता हूँ कि यूनिकॉर्न होते हैं, जो लोग आकर ट्रैवलर्स हमें बताते थे वो झूठी बातें नहीं थी, ठीक है, दुनिया में अलग-अलग कोने में ऐसे अजूबे हो सकते हैं, अब मुझे विश्वास है कि यूनिकॉर्न होते हैं, ठीक है। और ये भी मुझे विश्वास है कि अरेबिया में एक ट्री है जहाँ जो कि एक फीनिक्स का थ्रोन है। अब फीनिक्स एक मिथिकल क्रिएचर है जो कि एक्चुअली एग्जिस्ट नहीं करता है, बट वो माना जाता है कि पाँच या छः सौ साल ये जिंदा रहता है अरेबिया के डेजर्ट में, उसके बाद, अ, खुद ही जल जाता है, और जब जल के इसकी जो राख होती है उधर से एक नया बेबी, अ, फीनिक्स पैदा हो जाता है और ये प्रोसेस रिपीट होता जाता है, ठीक है। और वो कहता है phoenix at this hour reigning there, reigning there यानी कि अभी भी इस घ-, आवर यानी कि इस टाइम पे भी अब मैं बिलीव करता हूँ कि कोई फीनिक्स तो वहाँ हो गई, ठीक है।
जो वहाँ राज कर रहा होगा और उस वो ट्री उसका थ्रोन होगा, ठीक है। अब एंटोनियो कहता है I will believe both and what does else want credit. मैं तो इन दोनों बातों पे बिलीव करूँगा अब, ठीक है, क्योंकि मुझे ये देख के विश्वास हो गया कि अगर ये हो सकता है तो वो भी हो सकता है। एंड किसी और को क्रेडिट चाहिए तो कम टू मी, किसी को भी किसी बात का क्रेडिट भी चाहिए ना तो मेरे पास आ जाओ। वो हर, मैं तो अब हर चीज़ पे विश्वास करता हूँ, जो भी दुनिया में ट्रैवलर बोल दे वो सच ही है। हम बेवकूफ़ घर पे बैठे बैठे सोचते हैं कि वो कुछ भी बोल रहे हैं, लेकिन उन्होंने जो देखा होता है ना वो सच ही होता है हमेशा। And I will be sworn it is true, और मैं कसम खा के उन लोगों को कह दूँगा कि सच में ट्रू है, ये मेरी गारंटी है, ये ट्रैवलर जो कह रहा है ना सही है। Travellers never did lie, travellers कभी झूठ बोलते ही नहीं थे, ठीक है, जो वॉयज वगैरह पे जाते थे ना समुद्री यात्रा पे। Though fools at home condemned them, यानी कि जबकि जो घर पे रहते थे फूल्स वो कहते थे तुम लोग झूठ बोल रहे हो, झूठ बोल रहे हो, राइट। गोंजालो कहता है if in Naples I should report this now would they believe me, अगर मैं अभी नेपल्स में जाके ये बोलूं ये सारी बात जो हमारे सामने हुई तो कोई विश्वास करेगा? If I should say I saw such islanders for certes these are the people of the island who though they are of monster shape yet note their manners are more gentle kind than of our human generation. ये इंपॉर्टेंट लाइन्स हैं, अभी इसका मतलब बताती हूँ। देखो थोड़ा सा अजीब सेंटेंस है बट समझने की कोशिश करते हैं। अगर मैं कहूँ if I should say कि ये जो आइलैंडर्स हैं इनके पास जो है मैन, इवन दो इनका शेप जो है मॉन्स्टर्स है, लेकिन ये उन हमारे जो लोग हैं नेपल्स पे उनसे तो कहीं ज़्यादा इनके मैनर्स जेंटल हैं, तो क्या वहाँ पे लोग हमारा विश्वास करेंगे? बीच में एक और लाइन कहते हैं, ठीक है, अब इसको समझने के बाद समझो। अगर मैं कहूँ कि ये जो आइलैंडर्स है इवन फॉर सर्टेनली, सर्टेज यानी कि सर्टेनली ये पीपल के ही लोग हैं, तो मतलब ये आइलैंड के ही लोग हैं, तो इन्हें आइलैंडर तो बोल सकते हैं, सब भूत वगैरह कुछ नहीं कह रहा है वो, वो कह रहा है बिल्कुल डिग्निफाइड वे में कि ये आइलैंडर्स हैं, आइलैंड के लोग हैं, जो कि even though who though they are of monster shape, even though they are of monsters shape, yet note करो इस बात को कि इनके मैनर्स कितने जेंटल हैं, gentle kind than of our human generations, you shall find many nay almost nay. इस लाइन का मतलब है human generation you shall find many, यानी कि हमारे जनरेशन में जित बहुत से ऐसे लोग हैं, मैनी लोग, उनसे तो बेहतर हैं ये लोग, ठीक है। अगर मैं ये बात ये सारी बताऊं उन लोगों को जाके तो कौन विश्वास करेगा? ने यानी कि नो वन, ऑलमोस्ट कोई भी नहीं है ऐसा इंसान होगा, तो ऑलमोस्ट सारे लोग कह देंगे कि तुम झूठ बोल रहे हो कि ऐसे मॉन्स्टर्स लोग नहीं होते हैं कहीं पर भी, और वो हमसे बेटर हैं, हम में से कई लोगों से ज़्यादा बेटर हैं वो, तो इस बात पर कोई विश्वास नहीं करेगा, ठीक है। प्रोस्पेरो कहता है ऑनेस्ट लॉर्ड, प्रोस्पेरो क्योंकि वो तो धीरे से बोलेगा, इनविजिबल भी है, ठीक है। Honest lord thou hast said well, for some of there, some of you there present are worse than devils. तो अब प्रोस्पेरो किस बारे में हिंट दे रहा है ये भी समझो। वो कहना चाह रहा है कि ये जो तीन लोग हैं सामने, ठीक है, या टू बी वेरी स्पेसिफिक उसका खुद का भाई और वो एलोन्जो जो है, ठीक है, यानी कि एंटोनियो और एलोन्जो की तरफ इशारा करके कह रहा है, मतलब उनकी तरफ इनडायरेक्टली बोल रहा है कि हाँ तुमने बिल्कुल सही बात कही ऑनेस्ट लॉर्ड गोंजालो। अब उसे ऑनेस्ट क्यों कह रहा है? क्योंकि उसी ने मदद करी थी लास्ट टाइम प्रोस्पेरो की, जिसकी वजह से उसकी और मिरांडा की जान बच पाई। तो ऑफकोर्स गोंजालो तो यहाँ अच्छा इंसान है, तो इसीलिए ऑनेस्ट लॉर्ड तुमने बिल्कुल सही बात कही है, क्योंकि तुम लोगों में से जो लोग हैं ना, वो कुछ लोग तो उनमें से डेविल से भी ज़्यादा बेकार लोग हैं, ठीक है। यहाँ पे आप समझ गए होंगे किसकी बात की जा रही है। फिर एलोन्जो कहता है I can not too much muse such shapes, such gesture and such sound, expressing, although they want the use of tongue, a kind of excellent dumb discourse. मतलब कि अब इससे ज़्यादा तो मैं एम्यूज यानी कि वंडर नहीं कर सकता। म्यूज यानी कि एम्यूज है, और उसको हम दूसरे शब्दों में कहें तो वंडर, यानी कि मैं कितना वंडर करूं, मुझसे तो इतना वंडर नहीं किया जा रहा है। ये कैसे शेप है, गेस्चर कैसे है, साउंड कैसे है, मतलब बहुत ज़्यादा एक कह सकते हो ना बहुत चक्कर रह जाना ऐसी चीज़ों को देखकर। और आगे वो कहता है although they want the use of tongue, यानी कि ऑल्दो उनके पास टंग नहीं है, बट वो एक्सीलेंटली डम तरीके से, यानी कि बिना बोले चुपचाप अपने एक्शन से हमें उन्होंने समझा दिया कितनी सही तरीके से कि मतलब जो भी वो कहना चाह रहे थे, ठीक है। प्रोस्पेरो कहता है प्रेज इन डिपार्टिंग, यानी कि वो एक टाइप की वार्निंग टाइप की कह रहा है कि डोंट प्रेज टू मच, क्योंकि प्रेज ये जो लोग हैं ना ये हार्मफुल भी हो सकते हैं, ये स्पिरिट्स जो हैं ये हर तरीके का काम कर सकती है, तो ये अभी प्यारी दिख रही हैं बस, है ना। तो फ्रांसिस्को कहता है दे वैनिश्ड स्ट्रेंजली, अरे ये तो एकदम से गायब हो गए, एकदम से चले गए। तो सेबेस्टियन कहता है no matter since they have left their viands behind for we have stomachs. देखो सेबेस्टियन तो चालाक इंसान है ही, ऑल्दो मतलब एंटोनियो जितना नहीं बट हाँ है। तो सेबेस्टियन कहता है नो मैटर, क्या दिक्कत है, अरे कोई बात नहीं ना, कोई नहीं, खाना तो छोड़ के गए ना अपना, और हमारे पास स्टमक है यानी कि हम तो भूखे हैं, खाना सामने है, वाइन्स यानी कि कुछ स्वीट फूड, ठीक है। Wilt will it wilt please you taste of the what is here, what is here मतलब यहाँ जो रखा है उसको जरा टेस्ट करेंगे आप लोग। तो एलोन्जो कहता है नॉट आई, भाई वो तो डर गया कि पता नहीं क्या रख के चले गए हैं और खा लिया तो पता नहीं क्या हो जाए मैं बॉडी में। फेथ सर, यानी कि सर इन लोगों पे विश्वास करिए, ठीक है, और आप खाना खाने चलिए, you need not fear. When we were boys, जब हम छोटे बच्चे थे, who would believe that there are mountaineers dewlapped like bulls. तो जब हम बच्चे थे तो क्या हम तो हम बिलीव नहीं करते थे ना, है ना, हम बिलीव नहीं करते थे लोग कि माउंटेनियर्स, माउंटेन पे ऐसे लोग रहते हैं जिनके गले पे जो मांस है एकदम फ्लैश जो है बुल्स के जैसे होता है ना नीचे गले पे, वैसे उनके गले पे होता है, ऐसे इंसान होते हैं। हम बिलीव करते थे कहीं नहीं। जिनके थ्रोट जो है हैंगिंग एट देम, यानी कि जिनका जो गले वाला रीजन है वो इतना नीचे बुल्स की तरह हैंग करता था, वॉलेट्स ऑफ फ्लैश यानी कि बहुत ज़्यादा बैग ऑफ फ्लैश की तरह, ठीक है। ऐसे इंसान हमने कभी सोचे थे होते होंगे? या और that there were such men whose head stood in their breast, ऐसे इंसान के हमने सोचे थे जिनके जो सिर है वो उनके आ, सीने पे ही हो, मतलब गला वाला ना हो उनका, ठीक है। ऐसे स्ट्रक्चर के ह्यूमंस हमने सोचे नहीं थे कभी। Which now we find each putter out of five for one will bring us good warrant of. लेकिन अब हमें समझ में आता है जो ट्रैवलर है वो हमें बताते हैं कि ये बातें सच हैं। जितने भी ट्रैवलर आते हैं उन उनमें से हमें काफ़ी इन्फॉर्मेशन नई नई मिल रही है, राइट। अब पुटर आउट फाइव का मतलब क्या होता है? पहले ये होता था कि लोग इन्वेस्ट करके जाते थे मनी। हम मान लो कि आ, कुछ वन थाउजेंड रुपीज़ जमा करके जा रहे हैं, ये तो जस्ट एग्जाम्पल के लिए है। और अगर मैं जर्नी से वापस आई, ठीक है, वॉयज पे गई और वापस आ गई और ज़िंदा रही, तो मुझे उसका चार या पाँच गुना रुपए वापस मिल मिलेगा। अगर मैं नहीं आई तो वो पैसा वो कंपनी रख लेगी, ठीक है। तो पुटर आउट फाइव का मतलब वही है कि ट्रैवलर, ठीक है, जो भी ट्रैवलर आते हैं तो वो बिल्कुल वारंटी के साथ या गारंटी के साथ हमको कहते हैं कि ये चीज़ें उन्होंने देखी हैं, जो कि पहले हमें विश्वास नहीं होती थी, ऐसे लोग एग्जिस्ट करते हैं। तो हाँ, ये लोग भी मतलब इंसान की तरह ही हैं और इन पे विश्वास विश्वास कर लीजिए। एलोंजो कहता है I will stand to and feed although my last no matter since I feel the best is past. अब वो कहता है कि मैं यहाँ पे खड़ा हूँगा और स्टैंड यानी कि स्टार्ट करूँगा अपने आप को, मतलब फीड यानी कि खाना खाना, ठीक है। तो मैं तो स्टार्ट कर रहा हूँ खाना खाना, इवन दो अगर ये मेरा लास्ट भी हुआ ना तो कोई मतलब नहीं है, नो मैटर, क्योंकि जो मेरा बेस्ट पार्ट ऑफ लाइफ था ना, जो अब मैं बूढ़ा भी हो चुका हूँ, और जो मेरा बेस्ट पार्ट था लाइफ का वो तो गुजर चुका है। तो अगर ये मेरा आखिरी मील भी है, ऑल दो माई लास्ट यानी कि अगर ये आखिरी मील भी है ना, तो I don't care, you know, it doesn't matter. मेरा बेटा भी मेरे से चला गया और मैं यहाँ पे पता नहीं कहाँ आके मर रहा हूँ, ठीक है। तो brother my lord the duke stand to and do as we, यानी कि Sebastian and my lord the duke. Duke कौन है यहाँ पे? एंटोनियो, राइट, जिसने प्रोस्पेरो की ड्यूकडम ली थी। तो uh, आओ मेरे साथ खाना खाओ, ठीक है। Thunder and lightning enter Ariel like a harpy, एक क्रिएचर की तरह वो आता है, ठीक है। क्लैप्स हिज विंग, विंग अपनी टेबल पे ऐसे क्लैप करता है और with a quaint device the banquet vanishes. एक ही झटके में वो जो पूरा खाना है ना वो वैनिश हो जाता है। एरियल ने जैसे ही अपना विंग उसके ऊपर ऐसे करता है, ठीक है, क्लैप करता है। अब आता है मोस्ट इम्पॉर्टेंट पैराग्राफ, जिसकी वजह से ही जो है ये सीन इंपॉर्टेंट होता है। एरियल कहता है you are three man of sin whom destiny that hath to instrument this lower world and what is in it. ठीक है, तो एकदम जैसे आकाशवाणी होती है ना, मतलब ऊपर से भगवान कुछ बोल रहे होते हैं और जो भी बेकार लोग हैं सुन रहे हैं मान लो, ठीक है। So you are three man of sin, जिनको डेस्टिनी ने, जिसका काम होता है लोअर वर्ल्ड को इंस्ट्रूमेंट करना, उसको चलाना और उसमें जो भी कुछ हो रहा है उनमें, इस लोअर वर्ल्ड में, दुनिया में जो भी चीज़ें हैं, व्हाट इज़ इन इट, जो भी लोग हैं उनको इंस्ट्रूमेंट करना, उस डेस्टिनी ने तुम्हें यहाँ पे फेंक दिया है इस आइलैंड पे, ठीक है। क्या हुआ तुम लोगों के साथ? द नेवर सर्फीटेड सी, जो भी नेवर सेटिस्फाइड सी होता है, जो, जो, जो कि उसको कुछ भी उसके अंदर डाल दो वो सब निकल लेता है, उस सी ने क्या किया, तुम्हें बेल्च यानी कि थ्रो कर दिया, ठीक है। थ्रो अप यू मतलब कि शोर के पास तुम्हें थ्रो कर दिया, ठीक है। And on this island where man that not inhabit, इस आइलैंड में तुम्हें फेंक दिया लाकर जिसमें कोई भी इंसान रहता नहीं, इनहैबिट नहीं किया किसी ने इस आइलैंड को, राइट। एकदम बेकार जगह है ये। You amongst man being most unfit to live, तुम जो है इन इंसानी दुनिया में सबसे ज़्यादा बेकार हो जीने के लिए, यानी कि तुम जीने लायक इंसान नहीं हो, तुम्हें लाइफ सूट नहीं करती, right. Among man, among all man तुम सबसे बेकार इंसान हो। I have made you mad, मैंने तुम्हें पागल बना दिया है, अब तुम्हारे सामने से खाना हटा दिया, अब तुम क्रेजी हो रहे हो, एकदम बौखलाए हुए हो। And even with such like valour man hang and drown, और अब जस्ट तुम्हारे साथ जो हुआ है ऐसी कंडीशन में जितने वेलर यानी कि ब्रेव से ब्रेव मैन भी ना अपने आप को हैंग कर देते हैं या तो डूब जाते हैं पानी में, यानी कि सुसाइड कर लेते हैं। ऐसी कंडीशन में मैंने तुम्हें लाके खड़ा कर दिया है। Their proper selves drown their proper selves, यानी कि अपने असली जो री-, अ, आप, आप अपने आप को ट्रू सेल्स को वो जो है डुबा देते हैं पानी में। यही सुनते अलोंजो सेबेस्टियन ने, एंड ये जो मार्क बना हुआ है ना और सी लिखा है, सी टाइप का लिखा है इटैलिक्स में, उसका मतलब है ऑल, मतलब जितने भी और भी, अ, लोग थे ना, अ, फ्रांसिस्को एंड ऑल, उन सबने अपनी स्वर्ड यानी कि तलवार निकाल ली, ठीक है। तो वो देखकर एरियल बोलता है, you fools, I and my fellow are ministers of fate. तुम बेवकूफ़ लोग हो क्या, मुझे मारना चाहते हो, हैं? मैं और मेरे फेलो लोग जो मेरे शेप्स जो मेरे साथ आए थे वो मिनिस्टर्स हैं, यानी कि मैसेंजर्स हैं फेट के, डेस्टिनी के, भाग्य के मैसेंजर्स हैं, तुम्हें बताने आए हैं तुम्हारे साथ ये सब क्यों हो रहा है, ठीक है। The element, the elements of whom your swords are tempered, जिस एलिमेंट से तुम्हारी स्वर्ड बनी हुई है, राइट, आयरन एंड ऑल, ठीक है, May as well wound the loud winds, वो जो है ये भी पॉसिबल है, इवन ये भी पॉसिबल है, मैं कह रहा हूँ कि वो विंड्स को काट दे, जबकि आपको पता है विंड्स को हार्म करना कैसे पॉसिबल है, राइट, ठीक है। और with bemocked at stabs kill the still closing water, और इवन तुम्हारी शायद जो स्वर्ड्स हैं आयरन की, वो वाटर की स्टेप को भी, अ, कट कर दे दो हिस्सों में। वो वाटर जो कि जिसको तुम पानी से कट करोगे तो फिर वो स्टिल क्लोजिंग वाटर यानी कि अब एक फिर से अपने पास आ जाएगा। तुमने बीच में से एक, अ, ह-, अ, ड्रॉ करी मान लो कुछ, अ, माइन्यूट, अ, सेकंड्स के लिए, वो पानी अलग रहा भी, फिर भी वो बह के फिर मिल जाएगा, ठीक है। तुम शायद ये काम भी कर लो, लेकिन एक काम तुम नहीं कर सकते अपनी स्वर्ड से। वो क्या है कि मेरे जो डा-, डाउल यानी कि सॉफ्ट फेदर होता है, जो कि मेरे प्लूम, प्लूम तो ऐसे फ्रेंच में फेदर को कहा जाता है, यानी कि मेरी बॉडी से जो मेरी फेदरी बॉडी है उसमें से तुम एक भी, या कह सकते हो ना कि एक भी, अ, छोटा सा भी, अ, पर नहीं गिरा सकते। रिमेंबर वो हार्पी के शेप में आया था और पहले हमने देखा था उसने अपने विंग से ऐसे क्लैप किया था और टेबल गायब हो गई थी, राइट। तो वो क्या कह रहा है कि तुम इम्पॉसिबल से इम्पॉसिबल टास्क कर सकते हो शायद इस वर्ड से, लेकिन मुझे और मेरे फेलो मिनिस्टर्स को कुछ नहीं कर सकते। My fellow ministers are like in, uh, invulnerable, यानी कि कोई ऐसी चीज़ जिसको आप कॉन्कर नहीं कर सकते हो, जिसको आप हार्म नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो हमें कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। We are messengers of fate. If you could hurt, your swords are now too massy for your strengths and will not be uplifted. अगर तुम मुझे हर्ट कर भी लेते हो, मान लो तुम्हारे अंदर ये कैपेसिटी है कि तुम मुझे, मेरा बाल भी बांका जैसे हम कहते हैं ना, तुम, तुम मुझे मार भी सकते हो, मान लो ऐसा मान लिया जाए, फिर उस केस में तुम्हारी जो स्वर्ड्स है ना अब इतनी भारी हो चुकी है कि तुम्हारी स्ट्रेंथ अब है ही नहीं कि तुम उसने उठा सको, अपलिफ्ट कर सको, तो वो जादू कर देता है एक्चुअली, राइट। तो आपको पता है ये सारी चीज़ें होती रहती हैं यहाँ पे। But remember for that's my business to you, ठीक है। रिमेंबर, एक बात याद रखना, क्योंकि यही मेरा मिशन है या बिजनेस है, मैं यहाँ पे तुम्हारे पास आया किस लिए हूँ वो मैं बात बताते हुए जा, जाना चाहता हूँ यहाँ से। That you three from Milan did supplant good Prospero, तुमने सप्लांट यानी कि, अ, अ, इलीगली उसको हटाया ना गुड प्रॉस्पेरो को, एक्सपोज्ड अनटू द सी, और सी पे फेंक दिया था तुमने उसको, उसकी बेटी को, विच हैथ रिक्विट इट, अब वही चीज़ तुम्हें पे करनी पड़ेगी, तुमने जो गलती करी उसकी सज़ा तुम्हें मिलेगी। Him and his innocent child, for which foul deed the powers delaying not forgetting have incensed the seas and shores. तुमने उसके बच्चे को और उसे इनोसेंट चाइल्ड को और उसे जो है डाल दिया था पानी में, राइट।
फॉर विच फोल डीड, जिस फोल यानी कि वैसे तो फोल यानी कि सड़ी हुई कोई चीज़, अब यहाँ पे क्या है घटिया काम, ठीक है, उसी बेकार डीड यानी कि काम, कर्म की वजह से अब जो है जो पावर्स हैं उन्होंने सारी सी है, शोर्स है और सारे जो नेचुरल क्रिएचर्स हैं उनको तुम्हारे अगेंस्ट कर दिया है, पूरा नेचर तुम्हारे अगेंस्ट हो गया है उस वजह से, क्योंकि तुमने उसको पानी में ही उस टाइम उसके साथ जो किया था वो तुम्हारे पास अब क्या हो रहा है कि तुम्हें पे करना पड़ेगा, तुम्हें मतलब पश्चाताप एक टाइप का करना पड़ेगा या फिर अब तुम्हें उसकी सज़ा मिल रही है, ठीक है। The powers delaying not forgetting, यानी कि इवन दो काफ़ी साल हो गए, बारह तेरह साल हो चुके हैं और आई गेस बारह साल ही हुए थे, तो इतने साल हो गए, डिले तो हो गए, बट ये पावर भूली नहीं है, नॉट फॉरगेटिंग, फॉरगेट कुछ भी भूला नहीं गया है, जो तुमने काम किया था उसका जो है उसकी सज़ा मिलने में इवन दो टाइम तो लगा, पावर्स ने टाइम तो लगाया, लेकिन उस जो पावर है भगवान की पावर, वो ये भूले नहीं है कि तुमने क्या किया था, और इसीलिए सारे जो है सी एंड ऑल को इन्होंने इंसेंस यानी कि उस, उसको जो एकदम भड़का दिया है, सारे ने-, नेचर के सारे एलिमेंट्स तुम्हारे अगेंस्ट हो गए हैं, ठीक है, और ये सारी चीज़ें अगेंस्ट योर पीस हो गई हैं। Thee of thy son Alonso they have bereft, यानी कि इन्हीं एलिमेंट की वजह से, ठीक है, उसके शिप में आग लग जाती है, बहुत ज़्यादा, अ, थंडर, अ, जो है थंडरिंग हो रही होती है, बारिश हो रही होती है और, अ, सी में उसका बेटा डूब जाता है, right. So thee of thy son यानी कि एलोन्जो, तुमसे तुम्हारा बेटा इन्होंने डिप्राइव कर दिया, बेरेफ्ट यानी कि किसी से ले लेना, ठीक है, तो तुमसे तुम्हारा बेटा इन्हीं नेचुरल, अ, नेचर ने तुम्हारा बेटा तुमसे ले लिया, ठीक है, तो उससे तुमसे दूर कर दिया। And do pronounce by me lingering perdition, perdition यानी कि, तो यहाँ पे एरियल क्या कहता है कि मुझे उन हाई, अ, हेवनली पावर्स ने बोला है, अ, कि जो है मैं तुम्हें एक लिंगरिंग यानी कि बिल्कुल लंबी प्रोलॉन्ग्ड जो है, अ, डेथ दूँ, ठीक है, एक सिंपल डेथ नहीं जो कि एक वर्स देन एनी डेथ हो, ठीक है, सिंपली किसी को, अ, कोई मर गया डूब कर वो अलग बात होती है, उन्होंने मुझे कहा है कि मैं तुम्हें एक बहुत लंबी मौत दूँ, ठीक है, कैन बी एट वंस, ठीक है, वर्स देन एनी डेथ जो कि एक, एक झटके में हो जाए, which can be at once, ठीक है, मान लो किसी को झटका लगा बिजली का वो मर गया, कोई डूब गया मर गया, वैसी डेथ से ज़्यादा बुरी डेथ मुझे देने को कहा गया है तुम्हें, ठीक है। परडिशन यानी कि डिस्ट्रक्शन, तुम्हारे, तुम्हारी मौत, right. Shall step by step attend you and your ways, और मुझे कहा गया है कि मैं तुम्हारे हर, अ, गतिविधि पे ध्यान दूँ और तुम्हारे साथ रहूँ। Whose wrath wraths to guard you from which here, और मुझे क्या काम मिला है कि मैं तुम्हें गार्ड करूँ, ठीक है, पूरा समय से समय तक देखूँ, ठीक है, और जो कि तुम यहाँ पे एक डेसोलेट आइल पे, छोटे से आइलैंड पे, एक आइलैंड के कह सकते हो छोटे से टुकड़े पे आके फंस गए हो, ठीक है।
Else falls upon your head, और अब तुम्हारे ऊपर ही ये सारी जो है दुख ही दुख गिर रहे हैं, ठीक है। Is nothing but heart sorrow and a clear life eschewing. अब इसको बहुत इंपॉर्टेंट, अ, ये आ सकता है क्वेश्चन, ठीक है, इसलिए मैं बता रही हूँ। वो क्या कह रहा था कि मुझे तुम्हारे ऊपर नज़र रखने को कही गई है और तुम्हें इसीलिए इस, अ, आइलैंड पे छोड़ दिया गया है, ठीक है, तुम्हारे कर्मों की वजह से, ठीक है। तो ये बात एलोंजो से कही जा रही है। अब वो ये भी कहता है कि सिर्फ बचने का एक ही तरीका है, ठीक है, तुम जो है पूरे हार्ट से अपना दुखी हो जाओ, दुखी हो जाओ यानी कि रिपेंट करो, बहुत पश्चाताप करो, सच में समझो तुमने क्या बुरा, बुरे काम किए और इस बात को क्लियर कर लो कि तुम अपनी आगे की जो लाइफ है वो एक क्लियर लाइफ जियोगे, एक अच्छे इंसान बन के रहोगे आगे। ये तुम्हारे पास एक ऑप्शन है, अदरवाइज तुम्हें मरना तो है ही। So you have, uh, two option, या तो तुम मर जाओगे, ठीक है, धीरे धीरे करके, या तो फिर, अ, पश्चाताप करो, ठीक है। दैट्स द मेन पॉइंट यहाँ पे। अगर आपको एक किसी वर्ड से मुश्किल हो रही है कि वर्ड टू वर्ड मीनिंग नहीं आ रही, ऐसा एज अ होल मतलब समझ लो, एग्जाम में ऐसा कुछ नहीं होता है कि वर्ड टू वर्ड आ जाए, अ, बहुत कम ऐसा होता है। तो यहाँ से आप, अ, देख लीजिएगा वर्ड, मैंने मीनिंग तो बता दी है। डेजोलेट यानी कि जि-, जहाँ पे कुछ नहीं होता है, आइसोलेटेड, ठीक है। थोड़ा सा बोरिंग टाइप का था बट ये इंपॉर्टेंट है, तो भाई हमें तो एग्जाम के लिए तैयारी करनी है। आप आगे देखते हैं। प्रोस्पेरो जो है बोलता है bravely the figure of this harpy has thou performed my Ariel. बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है कि एरियल ने कितना ज़्यादा स्ट्रिक्टली और कैसे करके, अ, ब्रेवली उस फिगर को रिप्रेजेंट किया है ना, प्रेजेंटेशन किया है हार्पी का, ठीक है। तो बहुत खुश होता है। A grace it had, you know, it had a grace, जो तुम्हारी परफॉर्मेंस थी it had a grace, it had a beauty जो कि मुझे दिखाई दी, ठीक है। Devouring of my instruction has though nothing bated, यानी कि जो तुम्हारी परफॉर्मेंस थी वो उसमें सारी चीज़ें एब्जॉर्ब्ड थी, तुमने सारे जो मेरे इंस्ट्रक्शंस थे एकदम पॉइंट टू पॉइंट फॉलो किए और कुछ भी बेटेड नहीं रहा, मतलब कुछ भी ऐसा नहीं है जो तुम भूल गए। In what thou had, uh, hadst to say, यानी कि, uh, तुमने कुछ भी ओमिट नहीं किया, कुछ भी छोड़ा नहीं जो कि तुम्हें कहना था, तुमने सब कह दिया। सो, अब वो ये बात खत्म हो चुकी है, ठीक है। So with good life and observation strange my meaner ministers their several kinds have done. अब यहाँ पे ये एक्चुअली कंटिन्यूएशन थी, सॉरी, अ, ये कंटिन्यूएशन थी। वो कहता है कि तुमने मेरी इंस्ट्रक्शन को वैसा का वैसा ही बोला, कुछ भी ऐसा तुमने छोड़ा नहीं जो तुम्हें बोलना चाहिए था, और, अ, सेम थिंग तुमने करी एक good life representation, good life यानी कि एकदम लाइफ लाइक रिप्रेजेंटेशन लग रही थी तुम्हारी, और जो तुमने रिप्रेजेंट किया, जो शेप तुमने लिया, वो सब कुछ परफेक्ट था। तुमने बात भी सही तरीके से कही, तुमने अपना गेस्चर भी सही बनाए रखा, बॉडी लैंग्वेज सही थी, रिप्रेजेंटेशन सब सही था।
माई मीनर मिनिस्टर्स यानी कि मेरे जो इंफीरियर स्पिरिट्स और भी थे उन्होंने भी अपना काम बहुत अच्छी तरह से किया है। माई हाई चार्म्स वर्क, मेरे जो चार्म्स मैजिक स्पेल थे उन्होंने काम कर दिया है, ठीक है। And these mine enemies are all knit up in their distractions, जो मैंने कंफ्यूजन इनके अंदर पैदा करी है उसी में ये निट अप है। निट अप यानी कि फंस गए हैं, एंटेंगल्ड होके रह गए हैं, ठीक है, ठीक है। तो एक्चुअली वो नेचुरली सिर्फ दुखी और कंफ्यूज नहीं है, उन्होंने उसने उस उन लोगों के ऊपर जादू भी किया है, अपना चार्म किया है, ठीक है। सो प्रोस्पेरो क्या कहता है कि अब ये लोग मेरी पावर में हैं और अब मैं इसी कंडीशन में, इसी फिट में इन्हें यहाँ पे छोड़ के जा रहा हूँ, while I am going to visit young Ferdinand, जो कि इनको लगता है कि मर चुका है, ड्राउन हो चुका है, और मैं फर्डिनेंड को मिलने जा रहा हूँ। And his and mine love loved darling, यानी कि मेरी और उसकी लव लव्ड डार्लिंग, मतलब कि मिरांडा को भी, मतलब वो पूरी तरह से मान चुका है कि अब फर्डिनेंड और मिरांडा की शादी हो, हो जाएगी और वो उस चीज़ के लिए राज़ी भी है। ऑफकोर्स ही वांटेड, इसकी वजह से ये सारा प्लान हो पाया है। ऐसे में देखो अब एलोन्जो वगैरह ये जो है एक चार्म के अंडर अभी हैं, तो गोंजालो कहता है in the name of something holy, मतलब in the name of God, why stand you in this strange stare, ऐसे घूर कर आप खड़े क्यों हैं सर। मतलब जब वो एरियल वगैरह चले जाते हैं तब ये कहता है। एलोन्जो कहता है ओ it is monstrous monstrous, methought the billows spoke and told me of it, यानी कि मुझे ल, मुझे ऐसा लग रहा है कि सी वेव्स ने खुद मुझे मेरी गलतियों के बारे में बताया है। Told me of it, it यहाँ पे उसकी मिस्टेक्स हैं, ठीक है। The wind, the winds did sing it to me, मुझे ऐसा लग रहा है कि विंड ने मुझे गा गा के सुनाया है। एंड द थंडर, थंडर ने भी मुझे मेरी गलतियों के बारे में बताया है। Thunder that deep and dreadful organ pipe, जिसने एकदम थंडर की आवाज़ आप तो जानते ही हैं कैसी होती है, मतलब उस थंडर ने अपनी डीप और ड्रेडफुल ऑर्गन पाइप जैसी एकदम आवाज़ में, डरावनी आवाज़ में प्रोनाउंस किया है प्रोस्पेरो का नाम, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है। It did bypass my trespass, बास यानी कि किसी भी रफ वॉइस में कुछ बोलना, ठीक है, जैसे कि पता है ऑर्गन पाइप की आवाज़ कितनी अजीब सी होती है, किसी को पसंद तो आती नहीं है, तो वैसे ही थंडर ने और विंड वगैरह ने मुझे प्रोस्पेरो का नाम मुझे मतलब सुनाई दिया और मुझे मेरी गलतियाँ उन्होंने बताई मुझे, ठीक है। अब देखना आगे वो क्या कहता है। Therefore my son in the ooze is bedded and I will seek him deeper than ever plum plummet sounded and with him there lie mudded. ये इंपॉर्टेंट लाइन है, चलिए इसे समझते हैं। देयरफॉर माय सन, ठीक है, इसलिए जब मेरी गलती जो मैंने सुन ली है, मुझे इतना ज़्यादा बुरा लग रहा है, इसलिए मेरा सन जो कि ऊज यानी कि दबा, ऊज मतलब कि वो मिट्टी जो सी के जो सबसे नीचे के लेवल हो गया ना पानी ख़त्म होने के बाद, उस ज़मीन पे, ठीक है, वो जगह में एम्बेडेड है। एम्बेडेड यानी कि धंसा हुआ है, ठीक है, मैं उसको ढूँढने जा रहा हूँ अब, यानी कि मैं भी मरना चाहता हूँ। I will seek him deeper than, ठीक है, मैं उसको ढूँढने के लिए, सीक यानी कि सर्च, इन सर्च ऑफ, मैं उसको ढूँढने के लिए प्लमेट की साउंड से भी ज़्यादा नीचे चला जाऊँगा, ठीक है। प्लमेट मतलब कि पहले अभी भी हम सोनार वगैरह का यूज़ करते हैं, किसी भी एरिया में सी की कितनी डेप्थ है वैसे साउंड वेव से पता किया जाता था ना, तो प्लमेट साउंड जितनी गई होगी आज तक, है नो, जितनी डीप जाती होगी, मैं तो उससे ज़्यादा डीप जाऊँगा अपने बेटे को खोजने के लिए। And with him there lie murdered, और उसी के साथ वहाँ पे ढूँढने के बाद उसे वहीं पे मर्डेड यानी कि मर जाऊँगा, मिट्टी के नीचे दब जाऊँगा, ठीक है। मतलब इतने ज़्यादा उसके नेगेटिव थॉट उसके मन में आ रहा है because of the charm and also क्योंकि उसने गलत काम किया है तो उसको बहुत बुरा लग रहा है, ठीक है। सेबेस्टियन कहता है but my fiend at a time I will fight with legions over, मतलब वो कहता है बस एक काम करो कि एक बार में एक एक फिएंड यानी कि एक एक डेविल मेरे पास आओ और मैं लेगियंस यानी कि बहुत ही लार्ज नंबर को हराने की कैपेसिटी रखता हूँ, एक साथ मत आना, बस एक एक करके आते जाओ। वो जो है हवा में ही तलवार चला रहा है, ऐसा पागल सा बन गया है और कह रहा है कि ठीक है आते जाओ आते जाओ एक एक करके मैं मार दूँगा सबको, ये सारी चीज़ें, ठीक है ना। एंटोनियो कहता है I will be thy second, यानी कि मैं भी तुम्हें सपोर्ट करूँगा और मैं भी फाइट करना चाहता हूँ। अगेन एक इंपॉर्टेंट लाइन आती है, गोंजालो कहता है all three of them are desperate, ठीक है, सभी के सभी ये डेस्परेट हैं। Their great guilt like poison given to work a great time after now gins यानी कि begins to bite the spirits. इनकी जो ग्रेट इन्होंने गिल्ट जो इन्हें अभी महसूस हो रही है वो इस तरीके से काम कर रही है जैसे कि कोई पॉइजन हम किसी को दे देते हैं वो काफ़ी समय बाद काम करना शुरू करता है। इन्होंने जो गलतियाँ पहले करी थी, जो इन्होंने गिल्ट का काम पहले किया था, अब वो इतने साल बाद पॉइजन की तरह काम कर रहा है और इनको ही अब इनकी खुद की आत्माओं को काटना शुरू कर दिया है उस गिल्ट ने, इन्हें अंदर ही अंदर खाए जा रहा है, स्पिरिट्स यानी कि सोल, ठीक है ना। I do beseech you that are the suppler joints, follow them, follow them swiftly and hinder them from what this ecstasy may now provoke them to. मतलब वो क्या कह रहा है, मैं तुम लोगों से प्रे करता हूँ, I do beseech you that are of suppler joint, जिनके जॉइंट्स ज़्यादा फ्लेक्सिबल हैं उन लोगों से मैं कहना चाहता हूँ। अब यहाँ पे कौन है फ्लेक्सिबल जॉइंट्स वाला, ये तो खुद बूढ़े हैं गोंजालो, तो वो एड्रियान और फ्रांसिस्को और, और भी जो लोग हैं उनको कह रहे हैं कि प्लीज़ आई बिसीच यू, इनको जल्दी स्विफ्टली यानी in speed you know follow करो इनको और हिंडर करो यानी कि इनको रोको वो करने से जो इनका मन अभी कह रहा है इनको, ऐसी मेंटल डिस्टर्बेंस की स्टेज में इनको जो कह रहा है इनका मन, उस, वो काम करने से इन्हें रोको, यानी कि सुसाइड करने से रोको। एक्सटेसी यानी कि मेंटल डिस्टर्बेंस है, ठीक है। प्रोवोक यानी कि बढ़ावा देना, ठीक है। हम्म, तो एड्रियन कहता है फॉलो आई प्रे यू। तो एड्रियन कहता है please follow these people I pray you. और फ्रांसिस्को एंड और लोग वहाँ चलते हैं। थोड़ा सा सीरियस टोन में बात करना पड़ा बिकॉज ये सीन ही ऐसा था, बट uh, बस I hope you understood everything clearly. वैसे तो सारी चीज़ें मैंने बता दी है, still if you have doubt तो बता सकते हो। And also I want to thank you all, क्योंकि इलेवेंथ का पोर्शन कंप्लीट करना वॉज नॉट ईजी, उसके साथ स्टडीज़ को भी मैनेज करना, तो your beautiful comments always motivated me. और इस वीडियो में भी आप कमेंट करो ज़रूर, you know जिस चीज़ को मैं प्रायोरिटी देती हूँ वो यही है कि कमेंट आते रहें, जिससे कि मुझे फीडबैक मिलता रहे। प्लीज़ वीडियोस के नीचे जैसा भी है अपना जेन्युइन कमेंट किया करो, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट के लिए हेल्प करता है। आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक हम ट्वेल्थ का पोर्शन लेके आएंगे, and till then keep learning, bye bye.